बिहार की राजधानी पटना में छठ पर्व का अपना अलग ही महत्व है। बड़ी संख्या में लोग ये पर्व राज्य में करते हैं और आस्था के इस पर्व में आधुनिकता को नकारते हुए अभी भी मिट्टी के चूल्हे पर ही छठी मैया को अर्घ देने वाला प्रसाद जो है वो बनाया जाता है। इसलिए मिट्टी के चूल्हे का पर्व में अलग ही महत्व होता है। इस पर्व में आस्था के साथ सद्भावना भी नजर आता है। इसमें कहीं कोई भेदभाव देखने को नहीं मिलता है। राजधानी पटना के वीरचंद पटेल पथ पर चूल्हे बेच रही मुस्लिम महिलाएं और पुरुष ने बताया कि पूजा में उपयोग होने वाले चूल्हे को बड़े ही श्रद्धा के साथ हम लोग बनाते हैं। उन्हें डर लगा रहता है कि कहीं कोई गलती ना हो जाए, इसलिए जूठे हाथ से चूल्हे को कभी नहीं छूते। साथ ही साफ सुथरे होकर ही चूल्हे को हम बनाते हैं। ये मुस्लिम समुदाय के लोग आज से नहीं बल्कि इनके पूर्वज के जमाने से लोग जो है वो चूल्हा बनाते आ रहे हैं। इनके परिवार लगभग 40 साल से ऊपर यही कारोबार करते आ रहे हैं। साथ ही इसी से अपना ये लोग घर परिवार भी चलाते हैं और अपने बच्चे की परवरिश भी करते हैं।
जी, हमको शुरू से दिलचस्पी है। मेरा माता पिता बनाता था, अब हम बनाने लगे। हमको बहुत ही पर्व अच्छा लगता है।
कितने सालों से आप ये बना रहे हैं?
हम पच्चीस तीस बरस से बना रहे हैं, ऐसे नहीं।
पच्चीस तीस साल से।
पहले दरोगा रायपत में रहते थे, वहाँ बनाने लगे। वहाँ बनाते बनाते वहाँ से झोपड़ी उखड़ गया, यहाँ चलाए तो यहाँ बनाने लगे।
हाँ तो आप मुस्लिम होकर हिंदू का सबसे बड़ा पर्व है।
हमको अच्छा लगता है, इसमें हमको भेदभाव नहीं है, हमको बहुत अच्छा लगता है।
लोग आपसे खरीदारी करते हैं आपके यहाँ?
हाँ, बहुत बहुत बहुत। पहले तो सौ चूल्हा बनाते थे, अब तो पाँचों सौ चूल्हा बनता है तो नहीं पूर पड़ता है इंसान के।
गोरखपुर में भी आस्था का महापर्व Chhath की तैयारी जो है अभी से शुरू हो गई है। शहर से लेकर गांव तक छठ पर्व को लेकर लोगों में उत्साह देखने को मिल रहा है। घर के बच्चे और नौजवानों की टोली नदी सरोवर के किनारे बेदी बनाने के लिए पहुंचने लगे हैं। कहीं-कहीं परंपरा के अनुसार बेदी निर्माण के बाद व्रती महिलाएं जो है बेदी का पूजन कर Chhath पूजा का संकल्प लेती हैं। इस पर्व में साफ सफाई का खास महत्व रखा है होता है और इसे देखते हुए नगर निकाय प्रशासन की ओर से पहल भी शुरू कर दी गई है। घाटों की साफ सफाई के साथ ही लाइटिंग की व्यवस्था भी की गई है। इसके साथ ही छठ पर्व को लेकर बाजार भी गुलजार नजर आ रहे हैं। दुकानें भी सजने लगी हैं। गांव से लेकर शहर तक छठ को लेकर घाट और तालाब की सफाई देखने को मिल रही है। घाट पर जाते वक्त जो Chhathi छठ का व्रत कर रही महिलाएं हैं उन्हें कोई तकलीफ ना हो, लोगों को तकलीफ ना हो, इसके लिए लाइटिंग की व्यवस्था भी की जाती है।